जैस्वामिनारंड जैसी क्रस्ना आज मैं आपको पानाची के लिए अलकावली बनाना सिखाऊंगी जो सीर पर लगती है इसके लिए हमको चाहे वैट कलर के मोती रेड कलर के मोती धागा और कैची अब मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ पेले हम वाइट कलर के तेर मोती लेंगे एक, दो, तिन, चार, पाट, छे, साथ, आट, नौ, दस, अज्यार, बार, तेर इस तरह के हमें तेर मोती ले लिए अब हम, तीन मोती लेंगे, एक वाइट, एक रेड, और फिर से एक वाइट, इस तरह और जो ये पेला मोती है, ठागे के गाट, चो नोट लगा ही उसके पास के ने, जो यहाँ पेला वाला मोती है, उसमें बीच की में से, ठागे में से, सोई निकाल कर फिर ये जो पेला वाला वाइट होती है बीच का रेड और पेला वाइट छोड़कर जो ये लाश्ट का वाइट है उसमें से धागा निकालना है फिर एक रेड और एक वाइट और फिर से जो ये दूसरा मोती है उसके धागे के बीच में में से सोई निकाल कर वाइट मोती में से फिर से सोई निकालना है हर बार हमें दो ही मोती लेना है एक रेड और एक वाइट और जो धागा है बीच वाला धागा एक मोती छोड़कर बीछ के धागे में से सोई निकालकर फिर swap white मोती में से सोई निकालने ही इस तरह होता जाएगा फिर एक red एक white और जो ये पीछ धागे में से सोई निकालकर फिर से white मती में से संय निकाल नहीं, Red, white, और फिर एक मती छोड़कर थागे में से संय निकाल कर इस तरह संय निकाल में, फिर रेड वाइट और एक मोती छोड़ कर धागे में से सोई निकाल कर फिर से वाइट मोती में से सोई निकालनी है इसी तर हम पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे लाश्ट तक पहुच गए है इस तर इस तर हमारा कंप्लेट हो जाएगा आप देख सकते अब हम वापस से तीन मोती वाइट लेंगे एक तूर्टी तीन मोती वाइट लेंगे इस धागे में से सोई निकाल कर मोती में से सोई निकाल कर इसतर मोती में से सोई निकल कर यहाँ फिर से तीनों मोती में से सोई निकल कर और वाइट मोती फिर ये पास वाला दो मोती है उसमें से सोई निकल नहीं है देख सकते हैं दो रेड में से सोई निकल अब फिर दो वाइट लेना है और ये वाइट में से सोई निकाल कर फिर से जो धागा वाला है उसमें से सोई निकालनी है इस तरह फिर दो वाइट लेना है और फिर से ये वाइट एक वाइट छोड़कर एक वाइट सोई निकालनी और फिर से रेड और पास वाला रेड दोनों में से सोई निकालनी है यह जो नहीं से समय निकालनी है अब फिर से दो वाइट लेना है और वाइट और रेड और यह धागा वाला है इसके पास से इस तरह हमारा होता जाएगा इस तरह हम पूरी लैंड कॉम्प्लिट कर लेंगे दो वाइट लेकर इस तरह हमारी लैंड कॉम्प्लिट होने चार रही है आप देख सकते हुए यह हमारी लैंड कॉम्प्लिट हो गई है अब हमें पहले यह वाइट वाला मोती है उसमें से समय निकालनी है इस तरह बाजी वाला है अब हम तीन मोती में से समय निकालनी है एक दो और तीन तीन मोती में से समय निकालनी है फिर हम दस मोती लेंगे वाइट कलर के एक दो तीन चार पाट छे साथ आट नौ और दस दस मोती लेंगे है दिखाती हूँ आपको इस तरह दस मोती लेंगे है अब हम फिर एक वाइट और एक रेड फिर से एक वाइट लेकर यह थागा है उसके पास खमजे जाकुदाइगे उस एक मोती छोड़कर बीच में थागे में से समय निकालकर हमने पहले जब किया था पहली लेंग में उसी तह यह इस बनाना है इसको इस तरह अब फिर से यह जो सर्वात होती है वहाँ थोड़क दीट कताएगी फिर से एक रेड और एक वाइट और एक वाइट फिर से एक मोती छोड़कर भीच में से थागे में से समय निकालकर फिर से वाइट मोती में से समय जब पेली बार बनाया था ने उसी तरह हमें पूरी लाइंड कम्प्लिट करनी है इस तरह एक रेड और एक वाइट लेकर अब हम एंड तक को तने चा रही है देख सकते हों दिखाती हुए अब एक ही कली बाकी है दिखाती हुए रेड और वाइट लेकर ये छो लास्ट वाला है उसमें से हमें बीच में धागे में से स्वई निकालनी है और वाइट में से इसी तरह अब देख सकते हुए अब जो ये वाइट वाला मोती है उसमें से स्वई निकालनी है और ये पास वाला रेड मोती है उसमें से स्वई निकालनी है दिखाती हुँ ए रेड में से स्वई निकालनी है फिर से वाइट में से स्वई निकालनी है ये वाइट में से वाइट करें पैली लाइग में से इस तरह देख सकते हैं अब तीन वाइट लेकर ये दूं और तीन वाइट लेकर ये रेड मोती है उसमें से सोय निकालनी है और यह पास वाला रेड वाला मोती है उसमें से वाइट मोती में से सोय निकालनी है फिर से रेड मोती में से सोय निकालनी है रेड में से सोय निकालनी फिर वाइट मोती में से फिर यह पास तीन मोती लिए थे उस वाइट में से भी सोय निकालेगी अब यह ती महती क्रीन तर्फ दीनो मैं हम उस May निकालं कर the apply मोती उसमें से स्थुने कार अब हों में दो वैट लेना है दोवाइद लेना है और जो रेड में से वाइट मोती है उसमें और रेड में धागा निकला है उसमें और पास वाला रेड में इस मोती में स्वय निकलनी है आप देख सकते हैं अब फिर से दो वाइट लेना है और ये वाइट और धागा वाला वाइट रेड और उसके पास वाला रेड इसमें से तीन मोती में से सो निकलनी है, फिर से दो मोती लिना है, फिर से ये वाइट और धागा वाला रेड और पास वाला रेड इस तरह, आप देख सकते हों, इसी तरह, फिर से दो वाइट और वाइट मोती में से और धागा वाला रेड और पास वाला रेड मोती में से सो, इसी तरह हम पूरी लाइंग कम्प्लेट कर लेंगे यह भी यह हमारा पूरा होने चाह रहा है लाट तक हम पॉच गए हैं फिर से दो रेड लेकर वाइट और रेड थागा वाला उसमें से यह हमारी कम्प्लेट हो गई है आप देख सकते हो कानाजी के लिए सुन्दर अलकावली बंड गई है इस तरह अलकावली को पहनाते हैं इसी तरह यह हमारी यलकावली कम्प्लिट हो गई है अगर आपको मेरी चैनल पसंद आए तो लाइक अब हम नोट लगा लेंगे और अगर आपको मेरी चैनल पसंद आए तो लाइक करें और सबसेट करें